हेलो स्टूडेंट्स, जो अभी हमने चिल्ड्रन एट वर्क है उसके दो पार्ट पढ़े हैं। पहले पार्ट में हमने क्या पढ़ा था कि वो जो वेलू है वो अपने गांव को छोड़कर भाग जाता है, वो सेंट्रल है ना स्टेशन चेन्नई में आ जाता है। दूसरे पार्ट में हमने पढ़ा था कि उसको जो एक लड़की है जया वो मिलती है जो उसके खाने पीने में मदद करती है। ऐसे ही सब हमने फर्स्ट और सेकंड पार्ट में पढ़ा है। तो आज हम इसका थर्ड पार्ट पढ़ने वाले हैं। इस थर्ड पार्ट में हम क्या पढ़ने वाले हैं पहले हम वो देख लेते हैं। There is a row of huts near dirty puddles. मतलब पडल्स मतलब होता है गड्ढे। तो यहाँ पर हम क्या पढ़ने वाले हैं, वहाँ पर एक झोपड़ियों की कतार थी कीचड़ के गड्ढों के पास में। Outside one of the huts Jaya dumped her sack. एक झोपड़ी के बाहर की तरफ, मतलब एक झोपड़ी झोपड़ी के बाहर जया ने अपने बोरे को पटक दिया, रख दिया। Grateful to his friend Velu thinks of the days ahead. Velu अपनी दोस्त जया को धन्यवाद करता है और सोचता है कि उसका आगे का दिन कैसे गुजरेगा। ये सब चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। Jaya and Velu walked along the road roads for half an hour until they came to a bridge across a dirty trickle of water. Where we are in Triplicane now. See, that's a Buckingham Canal, said Jaya. Jaya और वेलू जो है वो साथ साथ चलते रहे रोड पर, मतलब रोड पर वो दोनों साथ में चल रहे थे आधे घंटे तक, जब तक कि वे एक ब्रिज के पास नहीं आ जाते हैं तब तक वो चलते रहते हैं। उस ब्रिज के नीचे से गंदे पानी का नाला बह रहा था। ट्रिकल मीन्स एक पानी की धार जो बहती है ना उसको बोलते हैं। गंदे पानी का नाला बह रहा था। डर्टी ट्रिकल यानी गंदे पानी का नाला बह रहा था। लड़की कहती है अब हम ट्रिप्लिकेन में आ चुके हैं। ट्रिप्लिकेन यह एक जगह का नाम है जो चेन्नई के पास में है और ये चेन्नई से भी ज़्यादा पुरानी जगह है। तो वह उससे बोलती है हम ट्रिप्लिकेन में आ चुके हैं। और जया उससे कहती है देखो वहाँ रहा बकिंघम कैनाल। कैनाल मतलब कि नहर। वो ऐसा उसको बोलती है। किसको बोलती है? वेलू को बोलती है जया। इसके बाद हम देखते हैं Velu stared. This was a canal. Near some puddles of water was a row of the row of the strangest huts he had ever seen. They were built out of all sorts of things, metal sheets, tires, bricks, wood and plastic. They stood crookedly and looked at as if they would fall any moment. यहाँ पर वो क्या बता रहे हैं क्या बताया है कि वेलू घूरता है, कहता है यह कैनाल है, ये नहर है। कुछ पानी के गड्ढों के पास में एक कतार में अजीबोगरीब झोपड़ियाँ बनी हुई थी जो उसने कभी भी नहीं देखी थी। वह जो झोपड़ियाँ जो है वो लगभग हर चीज़ों से मिलकर बनी हुई थी, जैसे कि टिन के पत्थरों, मेटल शीट्स, मतलब वो जो टिन के पत्रे होते हैं, अगर आपने कभी कोई झोपड़ी देखी हो तो उस पर अगर आपने देखा हो तो टिन के पत्थरों से, टायर्स से, ईंटों से, लकड़ी से और प्लास्टिक से, मतलब इन सब चीज़ों से मिलकर वो झोपड़ियाँ बनी हुई थी। वे झोपड़ियाँ आरी, मतलब बिल्कुल आड़ी तिरछे बनी हुई थी। क्रुकेडली मीन्स आड़ा तिरछा खड़ी होना, मतलब वो आड़ी तिरछी खड़ी हुई थी और ऐसा लगता था किसी भी समय गिर जाएंगी। मतलब उन झोपड़ियों को देख के ऐसा लगता था कि वो कभी भी गिर सकती हैं, वो इतनी आड़ी टेढ़ी बनी हुई थी। Is this where you live? These houses are strange, said Velu. In our village the houses are made up of muds and palm leaves. Velu कहता है क्या तुम यहाँ रहती हो? ये घर तो बहुत अजीब हैं। हमारे गांव में घर मिट्टी और पाम लीव्स यानी कि जो ताड़ के पत्ते होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े होते हैं, उससे बने होती है। ऐसा बताता है वेलू कि हमारे गांव में तो घर ऐसे बने होते हैं जो मिट्टी से और ताड़ के पत्तों से बने हों। Jaya went around to one of the huts and dumped her sack outside. Then she picked up an empty one. Jaya एक झोपड़ी के पास जाती है और झोपड़ी के बाहर अपना थैला पटक देती है और फिर वह एक खाली थैला उठा लेती है। Let's go, चलो चलते हैं, ऐसा जया बोलती है। She turned to Velu and gave him a shove. At least help me now, here wear these and come with me. जो वह लड़की है वो वेलू की तरफ मुड़ती है और वेलू को धक्का देती है, कम से कम अब तो मेरी मदद करो, इधर इधर देखो, इसे पहनो और मेरे साथ चलो। वो कुछ देती है, मतलब वो कुछ चीज़ देती है वेलू को और बोलती है कि इसे पहनो और मेरे साथ चलो। She threw him a pair of old shoes without laces and pushed a sack and a stick into his hands. Velu was con- confused. What work did she want him to do with these things? The only work he had ever done was on the landowner's farm, weeding and taking cows out to graze. Are there any farm in the city? He asked. जो वह लड़की है वो पुराने जूतों का एक जोड़ा वेलू को देती है। यहाँ हम देख सकते हैं कि पुराने जूते रखे हुए हैं, वो पुराने जूतों का एक जोड़ा वेलू को देती है।
और वो उससे क्या बोलती है, वो जूतों का जोड़ा देकर जिसमें लेस भी नहीं होती है, वह वेलू को देती है और वह वेलू के हाथ में एक थैला और एक लंबी सी स्टिक थमा देती है। और उस, उसको वेलू को जब वो ये सब चीज़ें पकड़ा देती है तो वेलू जो है वो बहुत कंफ्यूज हो जाता है कि इन चीज़ों से वह उससे क्या काम करवाना चाहती है। वेलू ने आज तक एक ही काम किया था, ज़मींदार के खेत में खेती करने का, घास निकालने का और गायों को चराने ले जाने का, बस उसने यही काम किया था। फिर वह जया से पूछता है, यहाँ कोई फार्म है, खेत है? ऐसा वो जया से पूछता है। She laughed and thumped her stick on the ground. Farms? There are no farmers here. We are rag pickers. Rag pickers? फिर वो जो लड़की है, वो जो जया है, वो है ना ज़ोर से हंसती है और अपनी स्टिक को ग्राउंड पर पटकती है। खेत? यहाँ कोई खेत नहीं है, यहाँ कोई किसान नहीं है, हम कचरा बीनने वाले हैं। तो वो बोलता है, रैग पिकर्स, कचरा बीनने वाले? See my sack full of things I collected. देखो मेरा थैला, मैंने जो चीज़ें इकट्ठा की हैं उनसे ये भरा हुआ है। तो collected from where asked Velu. Velu जो है वो कहता है, तुमने कचरा क्यों इकट्ठा किया है और कहाँ से इकट्ठा किया है? मतलब वो ये उसको बहुत आश्चर्य होता है, वो तो गांव से आया था, उसने ये सब कुछ देखा नहीं था, इसलिए उसको बहुत आश्चर्य होता है और वो उससे पूछता है तुमने कचरा इकट्ठा किया है, कहाँ से इकट्ठा किया है, क्यों इकट्ठा किया है? वो ऐसे क्वेश्चन उससे पूछता है। From rubbish bins where else. तो वो लड़की कहती है कचरे के डिब्बों से, और कहाँ से? तो you collect rubbish? Velu had never heard of such a thing. जो वैल्यू है वो कहता है तुम कचरा बीनती हो। वैल्यू ने आज तक ऐसे काम के बारे में नहीं सुना था, क्योंकि उसके गांव में ऐसा कोई काम नहीं होता था, तो उसने ऐसे काम के बारे में कभी सुना ही नहीं था। A blockhead, it's not any rubbish, only paper, plastic, glass, such things, we sell it to Jam Bazaar Jaggu. तो वो बोलती है ए मंदबुद्धि, ब्लॉकहेड मीन्स मंदबुद्धि, वो बोलती है ए मंदबुद्धि, या कोई कचरा नहीं है, सिर्फ पेपर है, प्लास्टिक है, ग्लास मतलब जो शीशे होते हैं ना वो है, ऐसी चीज़ें हैं, हम इसे जैम बाज़ार जग्गू को बेचते हैं, ऐसा वो बोलती है। Velu was puzzled, he had heard of people throwing away rubbish, but why would anyone want to buy rubbish. जो वैल्यू है वो परेशान हो गया, उसने आज तक कचरा फेंकने वालों के बारे में सुना था, लेकिन कोई कचरा क्यों खरीदेगा ये उसको पता ही नहीं था, उसने आज तक ऐसा सुना ही नहीं था। तो ऐसा वो सोचता है कि कोई कचरा क्यों खरीदेगा।
फिर वो who jam who's Jam Bazaar Jaggu, why he is buying all this, you think he buys for show, for buys it for show, he sells it to a factory, come on, I don't have time to waste like you. वह पूछता है यह जैम बाजार जग्गू कौन है और वह इन चीज़ों को क्यों खरीदता है। लड़की कहती है तुम्हें क्या लगता है वह शो के लिए खरीदता है, वह इसे फैक्ट्री में बेचता है। छोड़ो इन बातों को, मेरे पास समय नहीं है बर्बाद करने के लिए तुम्हारी तरह। वो क्या बोलती है, इन सब बातों को छोड़ो, जैसे तुम समय बर्बाद कर रहे हो इस प्रकार मेरे पास समय नहीं है बर्बाद करने के लिए। और जैम बाजार जग्गू मीन्स एक बाज़ार है जैम बाज़ार, उसमें एक व्यक्ति है जिसका नाम जग्गू है, उसको ये लोग सब जैम बाजार जग्गू बोलते हैं। Velu did not move, he hadn't run away and come to this new place to dig through garbage bins. अब वेलू जो है वो वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिलता है। वह सोचता है वह अपने गांव से भागकर यहाँ नई जगह पर कचरे के डिब्बे को खोदने आया है, ऐसा वो सोचता है। Jaya poked at him with her stick. Jaya जो है उसको जो उसकी स्टिक होती है वह चुभाती है। Look here, she shouted, if someone someone gets there before us we don't get anything. Don't just stand here posing, big hero. I am trying to help you. Who filled your stomach today? फिर वो जो जया है वो ज़ोर से चिल्लाती है और कहती है यहाँ देखो, अगर उस कचरे के डिब्बे के पास, मतलब वहाँ कोई कचरे का डिब्बा होगा, तो वो कहती है कि यहाँ देखो, अगर कोई हमसे पहले वहाँ पहुँच गया तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। मतलब वो कहती है कि अगर कोई और कचरा बीनने वाला वहाँ तक पहुँच गया तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। यहाँ खड़े मत रहो, पोज मत दो, बड़े हीरो बन रहे हो। ऐसा वो बोलती है कि बड़े हीरो की तरह यहाँ पर खड़े होके पोज दे रहे हो, ऐसा मत करो, मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रही हूँ। ऐसा वो बोलती है कि मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रही हूँ, आज किसने तुम्हारा पेट भरा, वह ऐसा भी बोलती है। Velu scratched his head and sighed. I will do it for now, he thought, until I find a better job. Velu अपना सर खुजाता है और कहता है मैं अभी के लिए यही काम करता हूँ। वह सोचता है कि जब तक कि उसे कोई अच्छी नौकरी नहीं मिल जाती तब तक के लिए वो यही काम कर लेगा। तो स्टूडेंट्स, ये हमारी जो स्टोरी थी चिल्ड्रन एट वर्क, इसको तीन लोगों ने मिलकर लिखा है, गीता वॉल्फ, अनुष्का रविशंकर और अरिजीत सेन। इन तीनों ने मिलकर इस स्टोरी को लिखा है और इसको कहाँ से लिया गया है, on rag picker children and recycling, ये जो नॉवल है इसमें से इस स्टोरी को लिया गया है। तो स्टूडेंट्स, I think आपको स्टोरी अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.